वेलकम टूए एमटेक वायरल्स दोस्तों मैंने आपको फ्लटर का इंट्रोडक्शन दिया पिछले वीडियो में अगर आपने वह नहीं देखा है तो प्लीज उससे पहले देखे क्योंकि आपको पता चलेगा कि हम यह क्यू कर रहे हैं कैसे कर रहे हैं और क्या इसके पीछे जो है वह मोटिवेशन है या क्या उसके लिए हम क्या क्या हमने पाथ रिसाइड किया है तो इस वीडियो मैं आपको बताना वाला हूं कि आप फ्लटर को इंस्टॉल कैसे कर सकती है अपने पीसी या लैप्तॉप में तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि यह फ्लटर.io जाना है कि मैं सपोस्ट कर चलता हूं कि मोश्टली रोग के पास Windows होगा मेरे पास Mac OS है तो मैं Windows के इसाप से बताता हूं आपको तो आपको पहले git for Windows डाला है और उसके बाद आपको फ्लटर SDK है उसका जो repository है उसको clone करना है उसके बाद आपको उसके path को set करना है और फिर फ् OS यूज़ कर रहे हो तो यह बहुत ही असान प्रोसेस है और iOS वगेरा के लिए भी आपको टेंशल नहीं की ज़रूरत नहीं है बट Android में आप iOS नहीं चला सकते हो आपको एक Mac जो है वो एजेंट तो चाहिए ही होगा अगर आपको चलाना है तो Android अब मैं एक चीज़ और बता सकते हैं Atom यूज़ कर सकते हैं इसके लगर अगर आपको आइडिया यूज़ करना है तो आप IntelliJ का आइडिया यूज़ कर सकते हैं इसके अलावा अगर आप Android डेवलपर है या आप अगर आप Android developer है तो आप Android Studio भी यूज़ कर सकते हैं Android Studio में आपको यह Intelli idea है उसमें आपको इसका एक plugin इंस्टॉल करना होगा जो कि मैं आपको बताएता हूं कि आप कैसे कर सकते हैं जैसी आप Android Studio को open करेंगे तो आपके पास जो setting में एक option आता है प्लग इंस का तो वहाँ पर आपको जाना है और यहां से plugin सिलेक्ट करने है और यहां पर आपको सर्च कर लेना है करते हैं और बहुत ही नॉर्मल प्रोसीजर है तो चलिए स्टार्ट करते हैं अब इसकी डेवलप्मेंट मैं इसमें ज्यादा टाइम इस्टाइन लगा रहा हूं विकॉज और यह एक ऐसा प्रोसेस है जो कि मुझे लगता है कि आप पढ़के ज्यादा अच्छे समझ पाए तो थैंक यू सो मच मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में